हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन की मैथ से पॉलिनोमियल चैप्टर से लिया गया है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आपको ये क्वेश्चन पहले टफ लगता होगा, एक बार इस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए, और मेरा विश्वास है कि आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करना सीख जाएंगे। और ऐसा कोई भी क्वेश्चन हो आप उसे सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको video को ध्यान से देखना पड़ेगा और video को जरा भी स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। Find the remainder obtained on dividing px is equal to x cube plus 1 by x plus 1। अब यहाँ पर दो बातें मैं आपको बताता हूँ। देखो, इसको डिवाइड करना है तो इसे डिविडेंड बोलेंगे, इससे डिवाइड करना है तो इसे डिवाइजर बोलेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया डिविडेंड, ये क्या हो गया डिवाइजर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऐसे ब्लॉक बना लेंगे, ठीक। हम यहाँ पे रखेंगे डिवाइजर x प्लस वन और यहाँ पे रखेंगे dividend x cube plus one, ठीक है। अब अगर क्वेश्चन आपको सही ढंग से कम समय में और बिल्कुल इजीली सॉल्व करना है तो उसके लिए आप रफ वर्क कीजिए। कैसे, देखो इधर का फर्स्ट टर्म यहाँ पे राइट कर लीजिए एक्स क्यूब अपान, और ये वाला जो फर्स्ट टर्म है डिवाइजर का उसको यहाँ पे राइट कीजिए। अब इसका मतलब क्या है, देखो कोशिएंट को फाइंड करने के लिए आप इसके फर्स्ट टर्म में इसके फर्स्ट टर्म से डिवाइड कर दीजिए। तो जब डिवाइड करेंगे तो ये x के पावर वन है, x के पावर वन है, माने कि एक x है, तो ये कट हो जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा x स्क्वायर। क्या बचेगा, x स्क्वायर। और ये हो गया आपका कोशिएंट। क्या हो गया, कोशिएंट। उस कोशिएंट को आप यहाँ पर कोशिएंट सेक्शन में राइट कर लीजिए एक्स स्क्वायर। कोशिएंट सेक्शन में आपने राइट कर दिया। अब इसी से इस पूरे में मल्टीप्लाई कीजिए, यानी कोशिएंट को डिवाइजर में मल्टीप्लाई कीजिए, means x square into x plus one. क्या चीज, x square into x plus one. अब मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो सबसे पहले इसमें मल्टीप्लाई करना होगा, एक्स स्क्वायर इंटू एक्स क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब। फिर इसमें मल्टीप्लाई करना होगा, एक्स स्क्वायर इंटू वन कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर। अब ये वाला टर्म हमें यहाँ पे राइट करना है, तो ये बात ध्यान रखेंगे। देखो ये एक्स क्यूब है, ये एक्स स्क्वायर है, तो एक्स क्यूब के नीचे एक्स क्यूब राइट करेंगे, एक्स स्क्वायर यहाँ पर नहीं है तो उसको अलग राइट करेंगे। क्यों? क्योंकि सेम टर्म के नीचे हम सेम टर्म को राइट करते हैं। तो यहाँ पर हम रखेंगे एक्स क्यूब। अगर यहाँ पर हम एक्स स्क्वायर लिखते हैं तो ये प्लस वन कांस्टेंट टर्म है, ये एक्स स्क्वायर है, दोनों सेम सेम नहीं है, तो यहाँ पर गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो आप यहाँ पर थोड़ा सा बगल में राइट करेंगे। इतना हो गया।
देखो जब इतना हो गया तो ये जो नीचे वाला टर्म होता है इन सभी के साइन बदलते हैं। यहाँ पर कोई साइन नहीं लिखा मतलब प्लस है, बदलेगा तो माइनस हो जाएगा। यहाँ पर प्लस है तो क्या हो जाएगा, माइनस। इससे हमें कोई मतलब नहीं क्योंकि इसके नीचे कोई टर्म नहीं है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब देखो ये plus x cube minus x cube cancel हो जाएगा। यहाँ पर प्लस वन है तो इसको प्लस वन राइट कर लेंगे, और यहाँ पर देखो अब ये वाला साइन कंसीडर करेंगे, माइनस है तो माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब इनको थोड़ा रीअरेंज कर लेंगे क्योंकि हायर पावर वाले को हम पहले राइट करते हैं, तो जब रीअरेंज करेंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर को पहले राइट कर देंगे, प्लस वन को बाद में राइट कर लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखो अब इसका पहला टर्म राइट करेंगे तो इसका पहला टर्म है माइनस एक्स स्क्वायर। ये ध्यान रखना कि ऑलवेज पहला ही टर्म लेते हैं, एक ही टर्म लेते हैं। तो माइनस एक्स स्क्वायर अपान डिवाइजर का फर्स्ट टर्म एक्स, तो सबसे पहले देखो माइनस साइन आएगा, इससे ये कट जाएगा तो एक्स आएगा। मतलब इस बार क्वोशेंट कितना है, माइनस एक्स। क्वोशेंट कितना है, माइनस एक्स। अब इस माइनस एक्स से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो means minus x into x plus one, तो देखो ये हो जाएगा minus x square minus into plus minus one into x x, तो ये हो गया minus x square minus x. अब इसको यहाँ पे राइट करेंगे माइनस एक्स स्क्वायर, ये माइनस एक्स इसके नीचे नहीं आएगा क्योंकि सेम टर्म नहीं है, तो इसको थोड़ा सा अलग राइट करेंगे। साइन चेंज होगा, नीचे वाले का माइनस है प्लस हो जाएगा, माइनस है प्लस हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, इसको पहले राइट कर देंगे तो ये हमारा प्लस एक्स है, क्या है, प्लस एक्स, और ये प्लस वन। साइन हम नीचे वाले का कंसीडर करते हैं तो ये प्लस है तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा, प्लस होगा। अब देखो x प्लस वन माने कि पहला टर्म लेंगे x और उसको डिवाइड करेंगे डिवाइजर के पहले टर्म से x, तो कट जाएगा, कितना आएगा वन। तो इस बार क्वोशेंट में कितना राइट करेंगे, तो इस बार क्वोशेंट में प्लस वन राइट करेंगे, कितना राइट करेंगे, प्लस वन, और उस प्लस वन से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखो मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, one into x plus one, one into x x, one into one one. Sign सबका प्लस है तो प्लस ही आएगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब इसको यहां पे राइट करेंगे x plus one, sign change होगा नीचे वाले का, ये प्लस है माइनस, प्लस है माइनस, तो प्लस और माइनस कैंसिल हो जाएगा, ये प्लस है और ये माइनस है कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा, जीरो। और ये हमारा क्या होता है, रिमाइंडर। क्या होता है, रिमाइंडर। तो फिलहाल तो हमारा रिमाइंडर आ चुका है जीरो, लेकिन एक बात आप समझिए, जब आप नए नए हैं, इस तरीके का डिवीजन सीख रहे हैं, तो आप ये रफ कीजिए, धीरे धीरे जैसे जैसे आप सीखते चले जाएंगे तो आप पाएंगे कि इसकी जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, आप मन से ही सोच लेंगे कि आपको किससे मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, तो देखो ये हमारा रफ सेक्शन है, मैं इसे मिटा देता हूं। तो फाइनली हमारा रिमाइंडर कितना आ गया, remainder is equal to zero. कितना आ गया, remainder is equal to zero. और ये हमारा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। आप चाहें तो इस क्वेश्चन को राइट डाउन कर लें या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you class.